इस वीडियो में हम देखेंगे विशिष्ट कर्मचारी। पिछले वीडियो में हमने देखा था विशिष्ट कर्मचारी कौन होते हैं, तो पहले हम चेक करेंगे कर्मचारी हमारा विशिष्ट कर्मचारी है कि नहीं है। यदि विशिष्ट कर्मचारी है तो इन सुविधाओं की राशि को हम गणना करेंगे, वो हमारी करयोग्य राशि होगी, इनकम में शामिल करेंगे। विशेष कर्मचारी नहीं है तो इन सुविधाओं को हम इनकम में शामिल नहीं करेंगे। तो कौन-कौन सी सुविधाएं हमने पहले भी देखी थी। यहाँ पे टोटल सात सुविधाएं हैं। कर्मचारी के बच्चों की शिक्षा सुविधा, बिजली पानी गैस की सुविधा, घरेलू नौकर की सुविधा, मोटर कार की सुविधा, चिकित्सा बिलों का पुनर्भरण, मतलब आपने पैसा खर्च किया है फिर पैसा आपको वापस दिया है नियोक्ता ने, अवकाश यात्रा सहायता और परिवहन व्यवसाय कर्मचारी को यात्रा सुविधा। इसमें मोटर कार की सुविधा, चिकित्सा पुनर्भरण की सुविधा और अवकाश यात्रा सुविधा, ये तीन मैंने चूँकि थोड़े बड़े पॉइंट हैं, इम्पॉर्टेंट भी हैं, तो इसके मैंने अलग से वीडियो बना के समझाया है। बाकी जो पॉइंट, चार पॉइंट है वो मैं आपको यहाँ समझा देती हूँ कि सुविधा का मूल्यांकन किस तरीके से करेंगे। मैं फिर रिपीट कर रही हूँ, ये सातों सुविधाएँ टैक्सेबल करने से पहले आप देखेंगे कि कर्मचारी विशिष्ट कर्मचारी है कि नहीं है। विशिष्ट कर्मचारी कब कब होता है, उसमें तीन चीज़ें चेक करते हैं। पहला, यदि प्रश्न में सूचना हो कि कर्मचारी कंपनी का संचालक भी है तो विशिष्ट कर्मचारी कहलाएगा, या फिर ये सूचना हो कि उस कंपनी में कर्मचारी के पास ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा मताधिकार अंश, वोटिंग राइट शेयर्स हैं, तो वो विशेष कर्मचारी कहलाएगा। दोनों ही सूचनाएं नहीं है तो आप मौद्रिक करयोग्य वेतन निकालेंगे, मतलब ऐसा वेतन जो आपको मुद्रा के फॉर्म में मिल रहा है उस सबको जोड़ लेंगे, उसमें से तीन कटौतियाँ घटा देंगे, शेष राशि पचास हज़ार से ज़्यादा है तो विशेष कर्मचारी कहलाएगा, पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं है तो विशेष कर्मचारी नहीं कहलाएगा। विशेष कर्मचारी है तो ये सारी सुविधाएं कर योग्य होंगी, यदि विशेष कर्मचारी नहीं है तो ये सारी सुविधाएं इनकम में शामिल नहीं की जाएंगी, मतलब फिर आपको प्रश्न में देखने की आवश्यकता ही नहीं है। ये सावधानी रखना। एक साल Income tax के पेपर में ऐसा हुआ था, ये सारे पॉइंट्स क्वेश्चन में, काफ़ी सारे पॉइंट्स क्वेश्चन के अंदर थे, बच्चों ने चेक ही नहीं किया कि विशेष कर्मचारी, जल्दबाजी में टाइम कम होता है तो हम भूल जाते हैं, तो बच्चों को लगा कि इसमें बाई चांस हो सकता है विशेष कर्मचारी ही होगा, बिना चेक किए जल्दबाजी में क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। वो कर्मचारी विशेष कर्मचारी नहीं था और ये सारी सुविधाएं हमको करमुक्त करनी थी, इनकी गणना ही हमें नहीं करनी थी। इस वजह से टाइम भी ख़राब हुआ स्टूडेंट्स का और नंबर भी उनके नहीं आए। तो इसको आराम से पहले आप चेक कीजिए कि विशेष कर्मचारी है कि नहीं है, है तभी इन पॉइंट्स को अपने को कंसिडर करना है, यदि नहीं है तो आपको इन सात पॉइंट्स को देखने की आवश्यकता ही नहीं है, ये इनकम में शामिल नहीं किए जाएंगे। इसका मूल्यांकन कैसे करेंगे, उसमें पहला पॉइंट है अपना कर्मचारी के बच्चों के लिए शिक्षा की सुविधा।
यदि नियोक्ता का खुद का कोई शिक्षण संस्थान है, खुद का कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे कर्मचारी के परिवार के सदस्य या उसके बच्चे वहाँ पर पढ़ने जाते हैं, यानी शिक्षा लेने जाते हैं, यदि ऐसी है तो सुविधा का मूल्य जो भी राशि उसके आसपास की उसी क्षेत्र की अन्य संस्थाएँ जो फीस ले रही होंगी, नियोक्ता जो फीस ले रहा है वो नहीं, उसके आसपास की जो बाकी शिक्षण संस्थाएँ हैं, जो बाकी स्कूल्स जो फीस ले रहे हैं, वो फीस सुविधा का मूल्य मानी जाएगी। मतलब उसी क्षेत्र की जो अन्य शिक्षण संस्थाएँ जो फीस ले रही होंगी वो फीस हमारे लिए सुविधा का मूल्य होगी, ना कि नियोक्ता जो फीस बाकी लोगों से ले रहा है। तो इसमें ध्यान रखना है कि यदि ये सुविधा कर्मचारी के खुद के बच्चों के लिए है और एक हज़ार रुपये से एक हज़ार पर मंथ से ज़्यादा नहीं है तो फिर पूर्णतः कर मुक्त होगी। लेकिन कर्मचारी का खुद का बच्चा हो और फीस एक हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं हो पर मंथ से ज़्यादा, तो ही कर मुक्त होगी। यदि कर्मचारी के बच्चे की जगह कर्मचारी के भाई बहन या कोई और पढ़ रहे हैं तो ये सुविधा कर मुक्त नहीं होगी। यदि एक हज़ार रुपये प्रति माह से ज़्यादा है तो भी कर मुक्त नहीं होगी। यदि एक हज़ार रुपये से ज़्यादा है तो फिर आपकी संपूर्ण राशि कर योग्य हो जाएगी। यदि ये सुविधा आपको किसी अन्य शिक्षण संस्थान में दे रहे हैं, मतलब खुद की शिक्षण संस्था में ना दे के आपके नियोक्ता किसी अन्य शिक्षण संस्था में सुविधा दे रही है, तो फिर ये कर सुविधा अपने सभी कर्मचारियों के लिए, फिर मान के चलेंगे व्यक्तिगत दायित्वों का भुगतान है, तो फिर ये सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य होगी और जितना पैसा खर्च कर रहा होगा नियोक्ता उतनी राशि सुविधा का मूल्य हो जाएगा। बिजली पानी गैस की सुविधा, यदि नियोक्ता ने अपने साधनों से आपको गैस बिजली पानी की सुविधा, मतलब खुद की उसकी गैस एजेंसी है आपकी नियोक्ता की, या उसका खुदला बिजली का कोई प्रोडक्शन वगैरह है, या उसका वाटर बक्स वगैरह कुछ है, खुद के साधनों से आपको यदि सुविधा दे रहा है तो ये विशेष कर्मचारियों के लिए कर योग्य होगी और जितना पैसा उसने खर्च किया होगा वो आपकी सुविधा का मूल्य हो जाएगा, यानी जो भी कॉस्ट पड़ रही होगी वो कॉस्ट सुविधा का मूल्य हो जाएगा। लेकिन नियोक्ता यदि किसी बाह्य साधनों से लेके आपको दे रहा है तो फिर जितना पैसा नियोक्ता ने चुकाया होगा वो हमारी सुविधा का मूल्य हो जाएगा। मतलब खुद के पास से दे रहा है तो जो कॉस्ट पड़ी है उसके लिए वो हो जाएगी, किसी और से लेके दे रहा है तो जितना पैसा नियोक्ता ने चुकाया होगा उतना हमारे लिए कर योग्य हो जाएगा। बस यहाँ पे ध्यान रखना ये सुविधा है तो ही विशेष कर्मचारियों के लिए कर योग्य होगी। यदि नियोक्ता ने सिंपल सुविधा नहीं दी है, आपके बिलों का भुगतान कर दिया है, तो फिर ये सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य होगा। नेक्स्ट, घरेलू नौकर, माली, चौकीदार, फर्राश, किसी भी फॉर्म के आपको सर्वेंट की फैसिलिटी दी है तो जितना भी पैसा नियोक्ता ने चुकाया होगा वो सुविधा का मूल्य माना जाएगा। लेकिन यदि नौकर स्वयं कर्मचारी ने नियुक्त किए थे, सुविधा नहीं थी, कर्मचारी ने खुद ने अपने नौकर लगा रखे थे जिनका भुगतान नियोक्ता ने कर दिया, तो ये व्यक्तिगत दायित्वों का भुगतान माना जाएगा और फिर ये सभी कर्मचारियों के लिए कर योग्य होगा।
इसमें एक चीज़ ध्यान रखनी है, यदि नियोक्ता ने आपको मकान की सुविधा दे रखी है, यदि नियोक्ता ने कर्मचारी को स्वयं के स्वामित्व का यानी खुद का मकान सुविधा के रूप में दिया हुआ है, तो ऐसे मकान में जो माली की सुविधा होगी वो करमुक्त होगी, यह मानते हुए कि नियोक्ता ने सिर्फ अपने मकान की मेंटेनेंस के लिए माली लगाया है, ना कि सुविधा है। यदि नियोक्ता ने स्वयं के स्वामित्व का मकान सुविधा के रूप में दिया है और ऐसे मकान में आपको माली की सुविधा दी है तो फिर वो पूर्णतः करमुक्त होगी, उसको आपको इनकम में शामिल नहीं करना है। परिवहन कार्य में कोई व्यक्ति किसी ट्रांसपोर्ट एजेंसी के अंदर काम कर रहा है और उसका नियोक्ता उसको यात्रा की सुविधा देता है, उसको या उसके परिवार के सदस्यों को, तो उस स्थिति में वो राशि जो परिवहन संस्था किसी सामान्य व्यक्ति से वसूल करती है, मतलब बाकी जो क्लाइंट्स आपके आते हैं, जो कस्टमर आते हैं, जो यात्री आपके आते हैं, उनसे जो राशि वसूल की जाती है वही राशि हमारे लिए सुविधा का मूल्य हो जाएगी। बस में ध्यान क्या रखना है, पहली बात तो यदि सुविधा के लिए कोई राशि आपसे वसूल की जाती है तो वो उसको घटा के दिखा देंगे। ये यहाँ पर नहीं, सारी ही सुविधाओं में ध्यान रखना है। यदि कोई राशि नियोक्ता आपसे वसूल करता है तो वो आपको सुविधा के मूल्य में से घटा के दिखानी है। रेलवे बोर्ड और एयरवे के कर्मचारियों को यदि यात्रा सुविधा मिलती है तो फिर वो पूर्णतः करमुक्त है, यानी रेलवे विभाग के कर्मचारियों को और एयरवे के कर्मचारियों को सुविधा जो होगी यात्रा की वो पूर्णतः करमुक्त होगी, आपको इनकम में शामिल नहीं करनी। इसी तरह से किसी कर्मचारी के रिटायरमेंट पर या उसकी मृत्यु के उसके परिवार के सदस्यों को यदि कोई यात्रा की सुविधा दी गई है तो फिर वो भी पूर्णतः करमुक्त होगी, आपको आय में शामिल नहीं करनी है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको बताए हैं विशेष कर्मचारियों के लिए। ये जो तीन पॉइंट्स हैं ये मैं आपको आगे की वीडियोज़ में समझाऊंगी किस तरह से करना है। मैं फिर आपसे वापस से कह रही हूँ, जो भी वीडियो अपने होते जा रहे हैं इनके नोट्स को आप अपने हाथों से बनाइए अपनी भाषा में, या मैंने जो बना रखे हैं इनको आप देख के याद कीजिए, लिख के याद कीजिए। एग्जाम्पल शुरू होने से पहले पहले जब मैं यहाँ पे बड़े एग्जाम्पल आपको शुरू करूँगी, क्योंकि तीन बड़े वीडियो हो जाएंगे इन सुविधाओं के, तो फिर जो एग्जाम्पल समझाऊंगी वो पूरा कंपाइल्ड एग्जाम्पल होगा, जिसमें भत्ते भी आएंगे, सुविधाएं भी आएंगी, ग्रेचुटी, पेंशन सभी चीज़ें आएंगी, कटौतियाँ भी आएंगी। तो सारे नियम आपको याद हों, क्लियर हों, तभी अपन वो प्रश्न करने की स्थिति में होंगे। तो मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि हर वीडियो के साथ साथ जो मैं नोट्स आपको शेयर कर रही हूँ उसको या तो आप अपने हाथ से लिख के बुक से खुद नोट्स बना के समझिए, या फिर मैंने जो आपको नोट्स शेयर किए हुए हैं उनको वापस से लिख के याद कीजिए। एक बार किताब खोल के नोट्स को अपडेट कर लेना, क्योंकि नोट्स मेरे पिछले साल के बनाए हुए हैं, हो सकता है किसी पॉइंट में कोई चेंज हो, तो उनको आप अपडेट करके उसको याद करके रखिए ताकि बड़े एग्जाम्पल करते समय हमें कोई दिक्कत नहीं हो। आज के लिए इतना ही।